गरम था यार, मेरा होठ जल गया। बचपन बचपन वाला ही अच्छा लगता है, हम लोग बड़े हो गए। Hello friends, good evening. तो कैसे हैं आप लोग? मैं पूजा कुमारी अपने FINGERS चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और अभी शाम का टाइम है, ठंडी ठंडी हवा बह रही है और मुझे छोटे छोटे वाला भूख लगा है। और ऑफ कोर्स कि शाम में सबको छोटा वाला भूख लगता है, तो चलिए हम कुछ छोटा मोटा चीज बनाते हैं, देखते हैं क्या बनाते हैं, चलते हैं। तो मैंने अपना किचन क्लीन कर दिया है, मतलब बर्तन सारे धुल दिए हैं। और मैं सोच रही हूँ कि मैं आज बनाऊं टू मिनट्स वाली maggi, जो कि ये बिल्कुल झूठ है। टू मिनट्स में maggi कभी नहीं बनता है, बस ये शायद ओवन में ही बन सकता है, लेकिन ऐसे। अच्छा आप लोग बताइए, टू मिनट में आप लोग कभी maggi बनाए हो? बनाए हो तो बताना, मेरे से तो नहीं बनता दो मिनट में, मुझे तो बनाने में दस या पंद्रह मिनट भी लग जाते हैं। तो चलिए हम maggi बनाते हैं, चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए मुझे चाहिए एक प्याज, एक टमाटर। सादा वाला भी बनता है लेकिन मुझे आज प्याज टमाटर वाला खाने का मन है। और मैं ले लूंगी दो चार लहसुन और दो हरा मिर्च। तो चलिए, हाँ हाँ हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट maggi मसाला, क्योंकि मुझे मसाला वाला maggi पसंद है। और इसमें जो मसाला होता है ना वो मेरे लिए कम पड़ जाता है, हमको मसाला वाला ज्यादा पसंद है। तो पहले मैं प्याज कट कर लूंगी। तो चलिए मैं पहले प्याज कट करती हूँ। अच्छा, आ, maggi बहुत तरीके से बनता है, सबका अपना अपना फेवरेट होता है maggi. आ, मैं तो कभी कभी पानी वाला भी, सादा पानी में दो दो मिनट नहीं बोलूंगी, पाँच मिनट वाला भी खा लेती हूँ और कभी कभी ताम झाम वाला भी खा लेती हूँ। तो एक्चुअली अभी तो लॉकडाउन है, नहीं तो जब मैं पहले जहाँ रहती थी ना वहाँ एक maggi का ठेला लगता था और शाम में वहाँ इतना ज्यादा भीड़ रहता था ना maggi खाने के लिए कि मैं क्या बताऊं, मतलब नंबर लगाना पड़ता था maggi खाने के लिए। और गर्मी का दिन है, शाम का वक्त है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का इतना ज्यादा भीड़ रहता था कि पूछिए मत। उसी के सामने एक पार्क भी था, पार्क में लोग जाते थे और maggi वाले ठेले के खूब बिक्री होती थी। तो ये मैंने धुल लिया है, अब मैं इसे कट करूंगी। तो पहले मैं टमाटर को कट करती हूँ। अरे सॉरी यार, मैं इस पे ही कट करती हूँ।
तो मैं पहले टमाटर को कट कर लूंगी छोटे छोटे टुकड़े में। मैंने प्याज काट लिया, इतना प्याज काफी है, ये प्याज मेरा बच गया। और ये एक हरी मिर्च मैंने काट लिया, ये मेरा मिर्ची भी कट हो गया। मैं लहसुन को काट लूंगी। लहसुन छीलना और काटना, ये काटना तो चलो सही भी है, इसको छीलना बहुत बहुत इरिटेटिंग काम है। मुझे लहसुन छीलना बिल्कुल पसंद नहीं। आप लोग बोलोगे कि तुमको क्या क्या पसंद नहीं है, हर चीज में बोलती हूँ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। <laughs> मेरी आदत है बोलने का, लेकिन मुझे पसंद नहीं है। तो ये मेरा सब्जी, इसमें आप शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, गाजर भी डाल सकते हैं। मेरे पास अवेलेबल नहीं है इसलिए मैं कुछ नहीं बना रही हूँ। और मैंने सोचा था मैं खाने के लिए बनाऊंगी, लेकिन मैं दिखा भी रही हूँ। तो ये मैंने सारे टमाटर, प्याज, मिर्चा और लहसुन कट कर लिए। अब मैं चढ़ाऊंगी अपना कढ़ाई। तो कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाला है मैंने और वो थोड़ा सा गर्म हो गया है, तो मैं इसमें डालूंगी लहसुन और हरी मिर्च और भाग जाऊंगी, जैसा कि मैं हमेशा करती हूँ। और उसके बाद मैं डालूंगी प्याज, इसको फ्राई करूंगी। और इसमें मैं टमाटर भी रख दी हूँ और थोड़ा सा मैं नमक डालूंगी, इतना सा, क्योंकि maggi मसाला में भी नमक होता है, इसलिए ध्यान से। और बस इसमें थोड़ा सा नमक डाल दी, एकदम जरा सा, क्योंकि सारे इसमें भी मसाले मसाले में नमक होता है और इसके जो मसाले होते हैं उसमें भी नमक होता है। तो ये थोड़ा सा मैंने प्याज फ्राई प्याज और टमाटर को थोड़ा सा फ्राई कर दूंगी। तब तक मैं इसे, ओ इससे प्यार ये चूर चाट दिया है मुझे दुकान वाला। उसके बाद ये maggi मैं फाड़ लूंगी, क्योंकि इसे मुझे थोड़ा सा टेस्ट करना है। अब मैं इसमें अपना maggi डाल दूंगी और थोड़ा सा इसको फ्राई करने के बाद मैं इसमें डालूंगी पानी।
मैंने इसमें पानी डाल दिया। अब मैं ये मसाला डाल दूंगी और थोड़ा सा मैं ये वाला मसाला ऐड करूंगी क्योंकि इसमें थोड़ा सा तीखापन होता है, इस मसाले में थोड़ा सा तीखा होता है, हल्का सा, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा। इससे जो maggi का टेस्ट आता है ना, बाय गॉड बहुत अच्छा आता है। तो चलिए मेरा maggi बनने जा रहा है, तब तक मैं <laughs> थोड़ा सा जो बचे वो मैं चट कर दिया, खत्म हो गया। तो ये हमारी maggi हो रही है। तब तक गर्मी का दिन है, हमेशा वक्त वक्त पे पानी पीते रहिए। तो मैं जा रही हूँ इसे एक गिलास पानी। तो ये मैंने पानी लिया और मैं पानी को हमेशा सिप सिप करके पीना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक बार पानी लिया और एक बार गटक गए, वैसे नहीं, धीरे धीरे करके पानी पिए। पानी हमारे बॉडी के लिए भी बहुत जरूरी है और फेस के लिए भी जरूरी है। आप मात्र दो दिन पानी मत पीजिए, ढंग से पानी मत पीजिए, आप खुद देखिएगा आपका चेहरा सिकुड़ सा जाएगा बिल्कुल भी। और अभी तरबूज तरबूज वगैरह ज्यादा खाएं, खीरा खाएं और पानी हमेशा पिए, हमेशा। खाना बनाते बनाते मैं चार गिलास पानी पी लेती हूँ। पानी को धीरे धीरे करके पीना चाहिए, सिप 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 करके पीना चाहिए, एकाएक नहीं। पानी जान है। मैंने पानी पी लिया और इधर हमारी maggi भी हो चली है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। ये हमारी तीन मिनट वाली maggi रेडी हो गई है। तो चलिए मैं इसे खाती हूँ और छोटे छोटे भूख को मिटाती हूँ। तो ये देखिए कितना अच्छा बना है मेरा दस मिनट वाला maggi. Maggi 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 Maggi. आप लोग के भी मुंह में पानी आ रहा है? आ रहा है ना? तो ये मेरा maggi रेडी हो गया है पेट में जाने के लिए। और इसकी खुशबू बहुत खूबसूरत है। ऐसे भी maggi बनता है दूसरे घर में, स्मेल बहुत सारे घर में जाते हैं। और ये maggi तो डबल मसालों से बना है, दो मसालों से, एक maggi मसाला और एक इसका अपना maggi मसाला। और ठंडी ठंडी हवा बह रही है, जैसे कि मेरे बाल उड़ रहे हैं, आपको पता चल रहा होगा कि कितनी अच्छी हवा बह रही है। और इस ठंडे ठंडे हवा में मैं अपना गरम गरम maggi का लुत्फ उठाऊंगी। तो चलिए खाती हूँ मैं maggi. बचपन वाला ट्राई करें, मैं सबसे पहला बाइट ऐसे खाती थी। अरे यार ये टूटा हुआ दे दिया है ना सब, नहीं तो लंबा वाला नहीं है। हाँ मिल गया। <laughs> गरम था यार, मेरा होंठ जल गया। बचपन बचपन वाला ही अच्छा लगता है, हम लोग बड़े हो गए तो बड़े टाइप खाते हैं। <laughs> मेरा होंठ जल गया, सच बता रही हूँ मैं। बहुत टेस्टी है यार, हवा इतना अच्छा चल रहा है कि मैं क्या बताऊं। एक और ट्राई करती हूँ। <laughs> हो गया। <laughs> पहली बार मेरा होंठ जल गया था। बहुत गर्म है यार, थोड़ा ठंडा हो जाए। तो मैं अपने ठंडे ठंडे मौसम के साथ गरम गरम maggi खाती हूँ और अपने छोटे छोटे भूख को मिटाती हूँ। और आप लोग बताइएगा कि आप लोग को ये मेरा ब्लॉग कैसा लगता है और ये स्पेशली ये maggi वाला ब्लॉग कैसा लगा। और आप लोग भी ऐसे बना के खाइए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वो जो घंटी होता है ना उसको भी दबा दीजिएगा, ठीक है। और कमेंट कीजिए कि मुझे आपका ब्लॉग कैसा, मुझे आप सॉरी यार, मतलब मेरा ब्लॉग आप लोग को <laughs> कैसा लगा। तो ठीक है, मिलते हैं, मैं अपना maggi खत्म करती हूँ और आपसे मिलती हूँ अगले ब्लॉग में। बाय।